अस्सलाम हम एक और बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक शुरू करने लगे। थोड़ा सा लंबा है लेकिन बहुत सारी चीज़ों के बारे में पहले समझना पड़ता है कि वो है क्या और उसके बाद में फिर उसकी ब्यूटी या अगलीनेस के ऊपर जो हम वो स्टडी शुरू कर सकते हैं। लेकिन है बहुत इंटरेस्टिंग ब्यूटी ऑफ साउंड के आवाज़ की क्या खूबसूरती है, ज़रा ये देख लेते हैं। For us humans making, listening to and responding to sounds is a tool for survival and for living a functional life. हमारे लिए आवाज़ जो है ना वो एक लिहाज से ज़िंदगी गुजारने का एक जो बहुत सारे टूल्स होते हैं उनमें से एक टूल है और इसके ज़रिए हम फंक्शनल लाइफ गुजारते हैं। मतलब ये कि जब हमने काम करने हैं, एक सीधी सी बात है, जब हमें काम करने हैं, हमने चीज़ों को समझना है, हमने ख़तरों से बचना है, हमने लोगों की सर्विस देनी है, तो उसमें हमें जितने ज़्यादा सहूलतें मिल सकें उतनी बेहतर, उतने हम बेहतर अच्छा सर्व कर सकेंगे। तो हमारी जो पांचों सेंसेस होती हैं उससे जो हमें इन्फॉर्मेशन आती है वो सहूलतें हैं। तो उनमें से एक सहूलत जो है वो आवाज़ की भी है। तो हम आवाज़ें बनाना मतलब बोलते हैं या कुछ और तरीके से ठक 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 करते हैं, आवाज़ें सुनना और फिर उनके जो हमें आवाज़ें सुनाई देती हैं उसके ऊपर रिस्पॉन्ड करना, कि उसका जवाब देना या उसके ऊपर अमल करना जो है ना वो हमारे लिए सर्वाइवल का टूल है। अ, अगर किसी को बिनाई का प्रॉब्लम है, वो नहीं देख सकता, तो बहरहाल उसकी सर्वाइवल मुश्किल होती है, उसको और बड़ी एफर्ट्स करनी पड़ती है। इस तरह जो सुनाई नहीं दे सकता जिसको, उसको और भी मसले होते हैं। तो इसलिए आप इसको ये समझें कि ये हमारी सर्वाइवल का बेसिक टूल है। सुनेंगे नहीं, गुफ्तगू नहीं करेंगे, आइडियाज़ नहीं समझेंगे, दुश्वारी होगी। From babies crying to us yelling in anger or danger to shrieking with fear or pain, sound is not only an instrument of instrument for living life productively, but we immensely experiment with the pleasure of sound around us. छोटे बच्चे रो के ही बताते हैं और उनके पास कोई तरीका नहीं होता, इसलिए साउंड उनके लिए भी बड़ी इंपॉर्टेंट। इमेजिन करें कि कोई बच्चा अगर रोता नहीं है तो आपको ना पता चलेगा उसको भूख लगी है, ना उसकी किसी दर्द का पता चलेगा, ना उसकी किसी खुशी गमी का पता चलेगा, वो बेचारा सिग्नल ही नहीं दे सकता। तो इसी तरह जो बच्चे सुन नहीं सकते तो उनकी तरबियत में बहुत हमें मसला होता है, क्योंकि वो चूँकि हमारी बात और ख़तरा और कोई और चीज़ सुन नहीं सकते, इसलिए उसको लिमिटेड इन्फॉर्मेशन पहुंचती है। इसी तरह हम जब गुस्से में या ख़तरे में चीखते हैं या खौफ में और तकलीफ़ में चिल्लाते हैं, जो साउंड है वो हमारे लिए प्रोडक्टिविटी का भी एक ज़रिया है कि मतलब जितनी चीज़ें आपको सुनाई देंगी उतने ज़्यादा बेहतर तरीके से काम करेंगे, उतने ज़्यादा बेहतर काम होंगे। तो उस उस चीज़ को कहते हैं प्रोडक्टिविटी। तो प्रोडक्टिविटी का हमारा एक बहुत बड़ा टूल है साउंड। लेकिन इसके साथ साथ हम साउंड को बहुत बड़ा बड़े तरीके से समझें कि अपने ज़ाती प्लेजर का सोर्स भी हम बनाते हैं कि साउंड से हम बहुत मज़े भी लेते हैं, बहुत ज़्यादा प्लेजर इससे निकालते हैं।
जो हमारे इर्द गिर्द की साउंड्स हैं उनसे भी और जो साउंड्स हम ख़ास तौर पे प्लेजर के लिए क्रिएट करते हैं उनसे भी। मतलब कहके हैं, आपको पता है कि एक कहका, दिन का एक कहका किसी का आप सुन लेंगे तो आपकी तबीयत बेहतर हो जाएगी। अब उस किस्म की भी साउंड्स हैं, जैसे गुफ्तगू हो रही है लेकिन आपको पता है कि जैसे ये मुंह में बिस्कुट दबा के हूँ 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 हाँ हाँ करके भी गुफ्तगू कर रही होती है, वो भी साउंड्स जो है ना वो भी ना सिर्फ कम्युनिकेट करती हैं बल्कि हमारे प्लेजर और प्लेजर का सबब भी होती हैं और इमोशंस भी एक दूसरे तक पहुंचाती हैं। आपने ये चीज़ नोटिस की होगी कि मेरी बैकग्राउंड की जो आवाज़ें हैं, चिड़ियों की, बाइक्स की, बच्चों की, मैंने उनको ब्लॉक आउट नहीं किया हुआ। ये सुने, कोयल की आवाज़ है और ये चीज़ें। उसकी वजह यह है कि मैं चाहती हूँ कि लेक्चर्स में आपको पता चले कि मैं किस किस्म की जगह पे हूँ, यानी मेरे ना सिर्फ मेरी आवाज़ आए बल्कि मेरे माहौल की भी आवाज़ आप तक आए। आ, मैं ज़ाती तौर पर समझती हूँ कि ये ज़्यादा बेहतर चीज़ है। Sounds of falling rain, winds, trees swishing, animals making noises, bird song, thunder, sea waves hitting against shore, rivers flowing, ice cracking, people talking, machines working, to traffic running, they all make up of make up our sonic landscape. Sonic landscape क्या होता है? सोनिक हो होता है ऐसी चीज़ जिसका ताल्लुक आवाज़ से है, और लैंडस्केप का तो आपको पता है, यानी हमारे इर्द गिर्द का जो माहौल है, जो एनवायरनमेंट है, उसको अगर आप समझें कि आंखें बंद करके सिर्फ सुनें तो आपके इर्द गिर्द का जो सुनाई देने वाला माहौल है उसको आप कहेंगे आपका सोनिक लैंडस्केप है। अब हमारे सोनिक लैंडस्केप में क्या होता है, ज़रा अब मेरे साथ आप ये तजर्बा करें कि आप आंखें बंद करें और सिर्फ सुनें। जो आपके इर्द गिर्द आवाज़ें हैं वो मिल के या अलग अलग आपके आपका लैंडस्केप समझे, सोनिक लैंडस्केप यानी सुनने वाला लैंडस्केप पेंट करती हैं कि आ, मतलब बारिश के गिरने की आवाज़, हवा तेज़ हल्की, हवा खिड़कियों में से आ रही है, पौधों में से आ रही है, दरख्तों में से आ रही है, हवा की आवाज़, दरख्तों के हिलने की आवाज़ें, जानवर परिंदे जो इर्द गिर्द हैं उनकी आवाज़ें। अगर कोई परिंदा गाना गा रहा है यानी प्यारी सॉन्ग आवाज़ है, जैसे मेरे बैकग्राउंड में है, ये देखिए मेरे बैकग्राउंड में बर्ड सॉन्ग है, वो मेरा सोनिक लैंडस्केप बना रही। मेरे इर्द गिर्द की चीज़ों में क्या क्या चीज़ें हैं जो कि स्टोरी सुना रही हैं। थंडर, अगर आप समुंदर के किनारे हैं तो समुंदर के किनारे समुंदर की जो वेव्स जो साहिल से टकराती हैं वो बहुत ऊंची और बड़ी डिस्टिंक्ट आवाज़ होती है, उससे समुंदर के मूड का पता चलता है, दिन और रात का के समुंदर का अंदाज़ा होता है। अगर कोई दरिया या नदी है आपके पास तो उसकी बहने की आवाज़ें। और फिर जैसे मैंने ये एक्सपीरियंस किया हुआ है कि जब सर्दियाँ होती हैं तो रिवर्स जो हैं वो जम जाते हैं और जब गर्मी आने लगती है तो वो बर्फ़ टूटती है क्योंकि नीचे पानी चल रहा है और ऊपर बर्फ़ टूट रही है प्रेशर से। तो बर्फ़ के टूटने की आवाज़ भी खाली आपको बताती है कि हाँ फेब्रुअरी का एंड आ गया और अब बर्फ़ टूटेगी, पानी चलना शुरू होगा। जो लोग आपके इर्द गिर्द बोलते हैं, जो मशीनें, ट्रैफिक आपके इर्द गिर्द चल रही है, वो सारी आवाज़ें मिलके आपका सोनिक लैंडस्केप बनाती हैं। मेरे कहने पे आप एक एक्सरसाइज करें कि आप अपने फ़ोन की जो ऑडियो रिकॉर्डिंग है ना, उससे आप अपने सोनिक लैंडस्केप्स कोई पाँच पाँच मिनट के रिकॉर्ड करें और फिर किसी दूसरी जगह पे किसी को सुनाएं तो उसको और उससे पूछें कि आपके ख्याल में मैं कहाँ हूँ, तो बहुत सारे लोग शायद आपको बता सकें कि आप कहाँ हैं, क्योंकि जो आवाज़ें होती हैं वो बड़ी स्टोरी पेंट करती हैं। बारिश की आवाज़ें, जानवरों की आवाज़ें हैं, मशीनें चल रही हैं, कोई इस तरह की आपके घर में मशीन चल रही है, इन सबसे आपका सोनिक लैंडस्केप बनता है। Usually we hear a mix of many sounds together as a group. ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि आमतौर पे सिवाय इसके कि आप शहर से बहुत दूर हो और आपके घर में और कोई ना रहता हो और कोई मशीन ना चल रही हो, तब ही होगा कि आप सिर्फ एक चीज़ की आवाज़ सुनेंगे, वरना अमूमन ये होता है कि जो कुछ भी किसी वक्त भी आपको सुनाई दे रहा होता है वो एक मिक्सचर होता है ऑफ मैनी साउंड्स। जैसे जंगल में आप चले जाएं, ट्रैफिक में आप चले जाएं, स्कूल में, रेस्टोरेंट में, घर में, कहीं भी, बहुत ही कम होता है कि कोई एक आवाज़ आए, अक्सर आपको एक ग्रुप ऑफ आवाज़ें आती हैं। अब इमेजिन करेंगे इन जगहों पे आपको कौन कौन सी आवाज़ें आ रही होंगी, बिल्कुल ऐसे नहीं होता कि एक आवाज़ आ रही हो। Every place sounds so different that many times we can recognize a city only by the sound recording of it. जैसे मैंने कहा कि आप ये एक्सपेरिमेंट करें, आप दोहा में हैं, आप कतर में हैं, आप नॉर्वे में बैठे हुए हैं, आप लाहौर में हैं, कराची में हैं, हैदराबाद में हैं, गांव में हैं, आप पाँच मिनट के लिए बड़ी सेंसिटिव से तरीके से अच्छे माइक्रोफोन के साथ अपनी जगह की रिकॉर्डिंग करें और किसी को बड़ी दूर भेजें और फिर अंदाज़ा करें। बल्कि इस मैं अभी आपको बता देती हूँ, ये आपकी एक्सरसाइज भी है। इस असाइनमेंट के बाद, इस लेक्चर के बाद आपकी जो असाइनमेंट है वो यही है कि आपने पाँच मिनट की ऑडियो रिकॉर्डिंग करनी है और फिर वो आप शेयर करेंगे ताकि सब क्लास वाले उस पहचान सकें कि किस जगह की आवाज़ है। अब आप इमेजिन करें कि इन जगहों पे आप हैं, कई दफ़ा पूरे मतलब शहर को या उस जगह को आप पहचान लेते हैं सिर्फ आवाज़ों से। अब आप इनमें से बहुत सी जगहों पे नहीं गए होंगे, हो सकता है कुछ जगहों पे गए भी हों, लेकिन अब आप इमेजिन करें कि इस जगह पे कौन कौन सी आवाज़ आ रही होगी। If we hear such a clip, it seems like a short story. अगर आपको ऐसा क्लिप कोई भेजे जिसमें पाँच मिनट की रिकॉर्डिंग है, आप गौर कीजिएगा, उसमें ना सिर्फ आवाज़ें होती हैं बल्कि चूँकि उसमें टाइम भी होता है, यानी पाँच मिनट का अरसा भी होगा, तो बहुत सी आवाज़ें आवाज़ें जो हैं वो एक स्टोरी बन के आपके सामने आएंगी। स्टोरी में क्या होता है, वाक़यात तरतीब दर तरतीब होते हैं, तो आवाज़ें भी इस चीज़ का रिकॉर्ड होती है कि टाइम गुजर रहा है, तो कई दफ़ा आपको उसमें से भी स्टोरीज़ निकलती हैं। ये भी एक्सरसाइज बड़ी होती है स्टोरी टेलिंग में कि आपको आवाज़ें सुनाई जाती हैं और फिर कहा जाता है कि अच्छा, इन्हीं आवाज़ों के मुताबिक एक कहानी लिखो। तो इतनी ताकत है किसी सिटी की साउंड्स में। अब आप इमेजिन करें यहाँ क्या साउंड्स होंगे। ये I think railway station है। It tells you so much of what's going on in a sequence that not only it's a piece of reporting but also true basis of literature. जैसे मैंने आपको बताया कि लिटरेचर लिखा जा सकता है इस चीज़ पे कि इस जगह की मैं रिकॉर्डिंग आपको सुनाऊँ पाँच मिनट की, इसके ऊपर एक शॉर्ट स्टोरी लिखी जा सकती है। लेकिन दूसरे एंगल से देखें तो ये रिपोर्टिंग का भी पीस है। मतलब जैसे न्यूज़ रिपोर्टिंग होती है उसमें भी तो यही होता है कि आप रिकॉर्ड करते हो, चाहे ऑडियो वीडियो दोनों करते हो, लेकिन जो न्यूज़ रिपोर्ट्स बनती हैं उसमें भी यही होता है कि टाइम का एक सेगमेंट, जिस जगह पे कोई वाक़या हो रहा है उस वक्त का एक टाइम का टुकड़ा कैप्चर कर लिया गया और वो सुना दिया गया, यानी ये हुआ था। तो ये पीस ऑफ रिपोर्टिंग भी है और सचमुच की लिटरेचर की बेसिस भी हो सकता है। इस टेबल पे पाँच मिनट की रिकॉर्डिंग आपको क्या क्या बताएगी। अब ये सब इमेजिन करें आप एक एक मिनट के लिए कि यहाँ क्या आवाज़ें और क्या बातें और किस किस्म की आवाज़ें होंगी। Loud, shrieking and repeated sound are called noises और इवन नॉइज़ पोल्यूशन। जो ऊंची तेज़ कानों में घुसने वाली, कानों को काटने वाली और रिपीटेड बार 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 वाली जो आवाज़ें होती हैं उनको आमतौर पे आप शोर कहते हैं। और कई दफ़ा आप उसको उस वो शोर जो बहुत कॉम्प्लेक्स और बहुत रिपीटेड हो जाता है तो उसको आप नॉइज़ पोल्यूशन भी कहते हैं, यानी ऐसी पोल्यूशन जो आवाज़ के ज़रिए फैली जाए। शहरों में बड़ी कॉमन होती है कि आप शहर में जाएँ, लाहौर में आप शालमी में चले जाएँ, इछरा में चले जाएँ, किसी स्कूल में ब्रेक टाइम पे चले जाएँ, भले वो चीज़ें आपको थोड़ी थोड़ी कभी कभी उनमें से कोई कोई बिट्स अच्छे लगते हों, लेकिन बेसिकली उधर जाके आप सोच नहीं सकते। सोच क्यों नहीं सकते? क्योंकि आपका आपके कानों में इतना अजीबो गरीब किस्म का आवाज़ का शोर आ रहा होता है कि आपका दिमाग क्लियरली सोच नहीं सकता। तो ये इस, इसको कहते हैं नॉइज़ पोल्यूशन के कोई क्लस्टर ऑफ आवाज़ें जो कि आपको आ, किसी अच्छी चीज़ पे फोकस ना करने दे, उसको आप कहेंगे noise pollution. They disturb us and we try our best to avoid them. हम हर सूरत चाहते हैं कि पोल्यूशन से दूर रहें और हम हर सूरत नॉइज़ पोल्यूशन को भी अवॉइड करना चाहते हैं। ट्रैफिक इसकी बहुत बड़ी मिसाल है। कुछ भी ना करें, अगर आप ट्रैफिक में स्टक हैं तो आपके सर में खामखा दर्द शुरू होगी। क्यों? Because वो वो आवाज़ें हैं और बड़ी तेज़ और बुरी वाली आवाज़ें हैं, रिपीट पे चल रही हैं, जो कि आप नहीं सुनना चाहते, जिससे आपके दिमाग में तकलीफ़ होती है। But in general we do not like total silence for a long time as well. लेकिन ये भी दुरुस्त है कि टोटल खामोशी अगर हो तो वो भी हमें बहुत बुरी लगती है, बहुत परेशान करती है। We long for some sound, और उस वक्त हमारी बड़ी ख्वाहिश होती है कि भाई कोई आवाज़ आ जाए, कोई बिल्ली बोल जाए, कोई हवा चलने की आवाज़ आ जाए, किसी इंसान की बहुत दूर से ही आवाज़ आ जाए, कुछ तो आवाज़ आए, क्योंकि हमारा आवाज़ के साथ कनेक्शन समझें कि ज़िंदगी और मौत का होता है कि अगर हमारे इर्द गिर्द आवाज़ें नहीं आ रही तो हम आ, मेरे ख़्याल में एवोल्यूशन में ही हमारे ये चीज़ होगी, जब से हमारी एवोल्यूशन हो रही है कि टोटल खामोशी जो है वो आपको परेशान करती है, एकदम घबराहट का आप शिकार होते हैं। It seems that sounds are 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 like our lifeline and they connect us to rest of the world while we are busy doing our important task. Total खामोशी में भी लाइफ आप, आपकी लाइफ लाइन होती है आवाज़ के कहीं से आवाज़ आ जाए तो एकदम आपको यकीन आ जाता है कुछ है, एक यकीन आता है कि ओह बिल्ली गुजरी, यानी कोई ज़िंदगी है आपके इर्द गिर्द। बहुत ठंडे मुल्कों में अगर आप रह के आए हों तो आपको इस चीज़ का एहसास होता है कि जब बर्फ़ पड़ी हुई होती है और एक डेढ़ महीना गुजर चुका होता है तो बहुत शदीद खामोशी होती है, इतनी शदीद कि उस वक्त आप डिप्रेशन में चले जाते हैं क्योंकि कोई आवाज़ें नहीं आ रही होती। तो अगर कोई भी आवाज़ आती है तो आपको वो इतनी ज़्यादा अच्छी इसलिए लगती है क्योंकि वो इस चीज़ की गारंटी होती है कि कोई और भी ज़िंदा है। और ये समझें कि लाई ये जो आप आवाज़ें सुनते हैं बैकग्राउंड में, ये आपको बाकी दुनिया से कनेक्ट करती हैं। उस वक्त भी जब आप बिल्कुल खामोशी में अलहदा हो, साइलेंस में हो, लेकिन उस वक्त भी जब आप नॉर्मल दुनिया में काम शाम भी कर रहे हो तो उस वक्त भी जो बैकग्राउंड नॉइज़ेस हैं वो बड़ी सख्त ज़रूरत है। अब एक मिनट के लिए आप इमेजिन करें कि आप काम कर रहे हैं किचन में, दिन में कोई ग्यारह बारह बजे में, और आपको कोई भी आवाज़ नहीं आ रही। आप क्या आप घबराहट का शिकार होंगे या नहीं? आमतौर पे जो बैकग्राउंड की नॉइज़ेज़ होती हैं वो आपको बताती हैं कि अच्छा क्या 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 पीछे चल रहा है, और वो उसमें ख़तरा भी आप डिटेक्ट करते हैं, खुशी भी डिटेक्ट करते हैं, कोई अचानक कोई हैरान करने वाली चीज़ होती है वो भी डिटेक्ट करते हैं। इसका मतलब है कि आपकी लाइफ गुजारने में जो बैकग्राउंड की आवाज़ें हैं वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट अदा करती हैं, ना सिर्फ इंफॉर्मेशन के लिए बल्कि प्लेजर के लिए भी। अब जहाँ टोटल खामोशी होगी वहाँ बहुत मसला है। अब ये टोटल खामोशी का, क्योंकि जो भी परिंदे जो भी जानदार हैं इतनी शदीद सर्दी में वो अपने घरों में गहराई में छुपे हुए होते हैं, अपना हाइबरनेशन में होते हैं। जानवर भी, इंसान भी कम कम होते हैं, क्योंकि इतनी सर्दी में सख्त मौसम में बाहर कोई नहीं निकलता। तो ये समझे कि खामोशी की एक अल्टीमेट तस्वीर अगर है तो वो ये है। That is one reason sound sounds are essential and desired by us because they keep on telling us stories in the background. इसीलिए आवाज़ें आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं कि वो आपको जो बैकग्राउंड की कहानी है, एक तो वो गुफ्तगू है जो मैं आपसे कर रही हूँ जो इम्पोर्टेंट है, और एक वो बैकग्राउंड की आवाज़ें हैं जो कि आपको मेरे इर्द गिर्द से आ रही हैं। इसी तरह आप भी अपने इर्द गिर्द से जो आवाज़ें सुन रहे हैं वो जो हैं वो स्टोरीज़ हैं और वो लाइफ है आपकी जो चलती चली जा रही है। ये भी बड़ी सख्त चीज़ इंपॉर्टेंट होती है। अब आप इमेजिन करेंगे ये बेच रही है, अपना काम कर रही है, अपना सौदा चल रहा है, लेकिन जो इधर उधर की आवाज़ें हैं वो भी इसको बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन दे रही है। और एक्चुअली अगर गौर करें तो उसमें स्टोरीज़ भी हैं, बहुत किस्से भी हैं, चीज़ें शुरू होती हैं, ख़त्म होती हैं। We humans in general are story tellers and we like to hear more stories too. हम इंसान जो है फितरी तौर पे कहानियाँ, किस्से सुनने सुनाने के सुनाने के भी और सुनने के भी बहुत शौकीन हैं। So city noise in one soft way keep us telling that there are lives being spent around us and human story is going on and on. लेकिन ये क्यों है? वो इसीलिए कि मेरे मेरे हिसाब से, मैंने इसके बारे में पढ़ा नहीं है, लेकिन मेरे हिसाब से ऐसे ही बात है कि जैसे एवोल्यूशनरी तरीके पे कि जब हम इंसान बन रहे थे करोड़ों साल पहले, तो हमारे लिए बड़ा इम्पोर्टेंट था कि हम अब हम किसी ग्रुप के अंदर, ग्रुप के पास पास ही रहें, क्योंकि उसमें सर्वाइवल थी। अकेला ज़िंदा नहीं रह सकता, इकट्ठे होंगे तो ज़िंदा रहेंगे। तो मुझे लगता ये है कि उस ज़माने से हमारे अंदर ये चीज़ है कि हमारे इर्द गिर्द जानवरों की, रहने सहने की, लोगों की आवाज़ें अगर आती रहती हैं तो हमें इस चीज़ का यकीन होता है कि हाँ, इंसान हैं हमारे इर्द गिर्द, ह्यूमन स्टोरी जो है वो चलती चली जा रही है, ये नहीं कि लोग ख़त्म हो गए। तो ये मुझे लगता है कि ये इमोशनल बेसिस है इस चीज़ की। अगर मैं ये चीज़ एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँ कि क्यों मुझे पीछे की बैकग्राउंड की आवाज़ें अच्छी लगती हैं, हो सकता है आप एग्री ना करें मुझसे, आप कहें नहीं बैकग्राउंड की आवाज़ें मुझे बड़ा डिस्टर्ब करती हैं, तो फिर आप ये एक्सपेरिमेंट करें कि अपने कानों को किसी तरह बिल्कुल बंद कर लें दो घंटे के लिए और फिर बताएँ कि आपकी इमोशनल स्टेट क्या होती है जब आपको बाहर की आवाज़ें, इर्द गिर्द की आवाज़ें बिल्कुल नहीं आ रही होती। ये शहर हैं, इनके पीछे की आवाज़ें हैं जो आपको उस शहर का पता बताती हैं। When all of a sudden, for some reason, we stop hearing the background city noises, we get really alert. We want to know what happened to the world around us. जैसे मैंने कहा आप अपने कानें बंद कर लें। अब ये तो आप खुद करेंगे तो आपको पता होगा कि आपने बंद किया, लेकिन अगर सोचें कि इमेजिन करें एकदम एकदम आपको पीछे की सारी आवाज़ें आना बंद हो गई तो क्या होगा? मेरे हिसाब से 99% मुझे यकीन है कि हम एकदम अलर्ट हो जाएँगे कि ये क्या हुआ, और हम एकदम बाहर दौड़ेंगे, इधर उधर देखेंगे ये पता करने के लिए कि क्या हुआ है, इधर उधर के लोग, इधर उधर के लोग, चीज़ें कहाँ चली गई। अचानक साइलेंस एकदम आपको अलर्ट करता है। That is the main beauty of city sounds. ये ही समझें कि सिटी के, शहर की, जिस जगह पे आप रहते हैं उधर के रहने की आवाज़ की असल खूबसूरती यही है that it is a guarantee of human caring for other human lives, कि ना सिर्फ ये कि आपके इर्द गिर्द लोग ज़िंदा हैं, बल्कि अगर गौर करें तो ये आइडिया कि हम आवाज़ें इसलिए सुनना चाहते हैं कि हम दूसरों के बारे में परेशान होते हैं, दूसरों का ख्याल रखते हैं, दूसरे हमारा ख्याल रखते हैं, हम दूसरों का ख्याल रखते हैं। इसलिए ये भी आप कह सकते हैं कि हमें इन जनरल ह्यूमन लाइफ की यानी इंसानी ज़िंदगी के बारे में हिफाजत करने का जज्बा हमारे अंदर बहुत ज़्यादा होता है। इसीलिए हम आवाज़ों के ज़रिए एक दूसरे का पता रखते हैं, ख्याल रखते हैं, और जब हमें आवाज़ें आने बंद हो जाती है तो एकदम हमें लगता है कि उस स्टेट ऑफ इमरजेंसी है, फ़ौरन पता करो कि क्या हुआ, मेरे साथ ख़राबी हुई या दुनिया के साथ ख़राबी हुई। तो इसलिए कहते हैं कि जो बैकग्राउंड नॉइज़ेज़ हैं, सिटी की जो आवाज़ें हैं, उसमें ह्यूमैनिटी की बेस्ट जो क्वालिटीज़ हैं ना वो नज़र आती हैं, और यही उसकी असल खूबसूरती है।
From this we understand that sound does come from another source, but when a sound is created it becomes an independent object. अब ये भी देखें कि देखें आवाज़ आपको आई साइकिल चलाने की, जब तक साइकिल चल रही थी वो आवाज़ आपको आती रही और उसके बाद वो आवाज़ ख़त्म हो गई, लेकिन अगर वो आवाज़ रिकॉर्ड कर ली जाएगी तो वो आवाज़ भी अलहदा से एग्जिस्ट करना शुरू होगी। साइकिल चलना बंद भी हो गई तो भी वो आवाज़ किसी रिकॉर्डिंग डिवाइस में मौजूद है, यानी वो आवाज़ भी एक चीज़ है। अब ऐसी चीज़ है जिसको आप इधर से उधर ले जा सकते हो, ऐसी चीज़ है जिसको बार बार देख सकते हैं, यानी सुन सकते हैं। अब वो इंडिपेंडेंट ऑब्जेक्ट बन गई है, यानी उसकी अपनी ज़िंदगी स्टार्ट हो गई उस रिकॉर्डेड आवाज़ की। इसीलिए आप म्यूज़िक जो करते हैं आपको कई दफ़ा पता भी नहीं होता कि किसने गाया है, और वो चीज़ आपके पास रिकॉर्डिंग की शक्ल में 200 साल के बाद भी मौजूद होती है। तो अब आप क्या कहेंगे कि आवाज़ जो है वो उस पर्सन से चिपकी हुई थी जिसने आवाज़ पैदा की? नहीं, आवाज़ अलहदा से एक चीज़, एक शय कंसिडर होती है। Something that can survive without its original source, यानी उसका जो ओरिजिनल सोर्स है कि असल में जहाँ से निकली थी वो हो या ना हो, आवाज़ एक शय, एक चीज़ है जो कि मौजूद रहती है। We save sounds as recordings just like we save other materials, material things like books, food and fabrics. अब उन रिकॉर्डेड आवाज़ों को जो कि अपने तौर पे चीज़ें हैं, अब उनको हम उसी तरह संभाल के रखते हैं जिस तरह खुराक को, किताबों को या कपड़ों को संभाल के रखते हैं, और फिर उसको बार बार सुनते भी हैं। यानी उसको जिस तरह हम किताबें बार बार पढ़ सकते हैं, कपड़े बार बार पहन सकते हैं, खुराक खा सकते हैं बाद में भी, इसी तरह हम साउंड को भी दोबारा अप्रोच कर सकते हैं, दोबारा एंजॉय कर सकते हैं। इसका मतलब है कि साउंड आपको टाइम में पीछे लेके जाती है, एक ऐसे वक्त का एक टुकड़ा होती है जो वक्त गुजर चुका है। Sound gave us a lot of information about source of sound and also about the surroundings by, by the difference in its pitch, duration, loudness, timbre, sonic texture and spatial distance. अब आवाज़ रिकॉर्डेड है, आवाज़ आपको खाली एक बात करने की आवाज़, जैसे मैं बात कर रही हूँ, खाली ये आवाज़ आपको बहुत सारी चीज़ों की इंफॉर्मेशन देती है। उसकी पिच में अगर फ़र्क हो, अगर ड्यूरेशन में फ़र्क हो, अगर ऊंची और नीची यानी मध्यम और तेज़ आवाज़ हो, उसका टिम्बर क्या है, यानी उसकी आवाज़ की क्वालिटी क्या है। कई दफ़ा आप आवाज़, मेरी आवाज़ आपको सोई हुई लगती है कि सो के उठे, कई लगता है बहुत ताज़ा है, कई दफ़ा लगता है नेज़ल आवाज़ है कि नाक में से निकल रही है, कई दफ़ा लगता है कि गुस्से में बोल रहे हैं, यानी वो जिस तरह आवाज़ का टेक्सचर, आवाज़ की चीज़ चेंज होती है, उसको आप कहते हैं उसका टिम्बर चेंज हो गया। सोनिक टेक्सचर यानी वो कितनी स्मूथ है, कितनी रफ है, you know, और स्पेशल डिस्टेंस के कितना फासला है या कितना जल्दी जल्दी है, ठीक है। तो इस तरह की जो इन्फॉर्मेशन आवाज़ की आती है उसकी वजह से आपको बहुत ज़्यादा चीज़ें पता चलती हैं, जितना आपने सोचा हुआ है उससे ज़्यादा अगर गौर किया जाए तो।
Although it is not a strict rule, but uh, three major factors make a sound or uh, make a sound pleasant or unpleasant. बेशक ये कोई बहुत सख्त हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, इस रूल के ख़िलाफ़ भी चीज़ें जाती हैं, लेकिन अमूमी तौर पे आसान ज़ुबान में आप कह सकते हैं कि ये तीन चीज़ें जिसकी वजह से कोई आवाज़ कम या ज़्यादा खूबसूरत या खूबसूरत और या ना बदसूरत बनती है कि लाउडनेस के लाउडनेस की कम या ज़्यादा होने की वजह से भी, जिसको एम्पलीट्यूड भी कहते हैं, इसकी वजह से भी आवाज़ खूबसूरत या कम खूबसूरत हो सकती है। पिच यानी कितनी तेज़ आवाज़ है, उसकी वजह से फ्रीक्वेंसी आवाज़ की क्या है, बहुत श्रीकिंग आवाज़ें भी होती हैं और बहुत मध्यम आवाज़ें भी होती हैं। तो समझे कि ये पिच का भी फ़र्क है कि पिच के फ़र्क की वजह से भी आवाज़ खूबसूरत या बदसूरत हो सकती है। और क्वालिटी ऑफ टिम्बर, टिम्बर जैसे मैंने कहा कि एक आवाज़ की नेचर भी होती है कि बांसुरी की आवाज़ सितार की आवाज़ से फ़र्क है, लकड़ी की बांसुरी की आवाज़ मेटल की बांसुरी की आवाज़ से फ़र्क है। तो ये जो फ़र्क होते हैं ये टिम्बर कहलाते हैं कि इन तीनों में फ़र्क आए तो आपकी आवाज़ खूबसूरत या कम खूबसूरत या बदसूरत हो सकती है और इसको कंट्रोल किया जाता है ऑब्वियसली ऑडियो सिस्टम्स के ज़रिए। The greatest beauty of sound lies in its extreme richness. यानी अगर आसान तरीन अल्फाज में कहें कि अच्छा साउंड में खूबसूरत बात क्या है, साउंड में खूबसूरत बात सबसे ज़्यादा ये है कि वो एक एक्सट्रीमली रिच सोर्स है, उसमें बहुत ज़्यादा वैरायटीज़ हैं, उसमें बहुत ज़्यादा टोनैलिटीज़ हैं, उसमें इतने बारीक बारीक फ़र्क हैं कि ज़ाहिर है जितने ज़्यादा बारीक फ़र्क किसी मीडियम में आप पहचान सकेंगे उतनी ज़्यादा तरह की बातें उसमें कही जा सकती हैं और सुनी जा सकती हैं और उसको कहेंगे कि बड़ा रिच सोर्स है। इसीलिए आप इसी की आवाज़ों की बेतहाशा वैरायटी होने की वजह से आप कहते हैं ये बहुत ही रिच है और यही साउंड की सबसे ज़्यादा खूबसूरती है। ये बिल्कुल ऐसी बात है कि सेंस ऑफ स्मेल से आप बातें नहीं कर सकते क्योंकि हमारे लिए स्मेल लिमिटेड है। हमारे लिए स्मेल से गुफ्तगू करना बड़ा मुश्किल काम है, लेकिन हमारे लिए ज़ुबान से गुफ्तगू करना बहुत आसान है, इसलिए कि ज़ुबान में आवाज़ है और आवाज़ की बहुत वैरायटी है, जबकि स्मेल की वैरायटी जो है वो वैरायटी भी कम है और दूसरी बात है सब लोग स्मेल को बिल्कुल एक तरह एक्सपीरियंस भी नहीं करते, इसलिए स्मेल से कम्युनिकेशन बहुत कम होगी, जायके से निस्बतन बेहतर हो सकती है, लेकिन आवाज़ से सबसे ज़्यादा गुफ्तगू की जा सकती है। Sound has thousands of varieties and millions of combinations. Varieties उसमें हज़ारों हैं और फिर अब हर हर वैरायटी को मुख्तलिफ कॉम्बिनेशंस में मिलाएं तो वो जो कॉम्बिनेशंस हैं कि जो अगर एक हज़ार वैरायटीज़ को को इसके सेट बनाना शुरू करें अलग अलग तो उनको कॉम्बिनेशंस कहेंगे। कॉम्बिनेशंस फिर मिलियंस बन जाते हैं। तो ये इसकी रिचनेस का सबूत है। आप देखिए म्यूज़िक के जानराज अगर आप विकीपीडिया पे देखना शुरू करें, हज़ारों जानराज हैं सिर्फ म्यूज़िक के। क्यों? इसलिए कि वो बहुत रिच है। It is like a rich set of alphabets that can make thousands of words and thousands of sentence. ये उसी तरह ही जैसे ए बी सी होती है, छब्बीस छब्बीस अल्फ़ाबेट हैं, लेकिन छब्बीस अल्फ़ाबेट से हज़ारों लफ्ज़ बनते हैं, हज़ारों लफ्ज़ों के कॉम्बिनेशन से करोड़ों सेंटेंस बन सकते हैं और हर सेंटेंस एक दूसरे से फ़र्क होगा। इसको कहेंगे richness. When there is richness in a medium such as sound, it can communicate complex ideas and concepts to people. जैसा कि मैंने बताया कि स्मेल से आप गुफ्तगू नहीं कर सकते क्योंकि वो लिमिटेड है, लेकिन जो रिच सोर्स है जैसे आवाज़ है, साउंड है, साउंड की एक नेक्स्ट लेवल की ब्यूटी ये है कि चूँकि वो बहुत ही करोड़ों तरह के सेंटेंसेस बना सकती है और हर सेंटेंस एक दूसरे से फ़र्क है, इस वजह से इसका मतलब ये है कि ना सिर्फ आइडियाज़ एक दूसरे को साउंड के ज़रिए समझाए जा सकते हैं, बल्कि बहुत फ़र्क, बहुत कॉम्प्लेक्स आइडियाज़ और कॉन्सेप्ट्स भी हम दूसरे को समझा सकते हैं, क्योंकि हमारे पास कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ आइडियाज़ को बयान करने के लिए कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ साउंड्स और वर्ड्स मौजूद हैं। जितनी कॉम्प्लेक्स ज़ुबान होगी, जितनी रिच ज़ुबान होगी, उतने ही ज़्यादा रिच आइडियाज़ उसमें एक्सप्लेन किए जा सकते हैं। इसीलिए कहते हैं कि कुरान शरीफ और अरबी उसके लिए इसलिए चूज़ की गई कुरान शरीफ को एक्सप्लेन करने के लिए, क्योंकि अरबी बहुत ही रिच ज़ुबान है और बड़े बारीक बारीक फ़र्क फ़र्क आइडियाज़ अरबी में बताने की बहुत सहूलत है जो दूसरे ज़ुबानों में नहीं थी। और यही इसकी खूबसूरती है अरबी की भी और जनरली साउंड की भी। And when communication is this good, humans connect very well to each other, understand each other very well and share feelings with each other through sound. अब ये देखें कि जब कोई बहुत किसी ज़ुब, कोई ज़ुबान या साउंड का सिस्टम इतना कॉम्प्लेक्स हो कि जितना कॉम्प्लेक्स और मुश्किल आइडियाज़ हमारे जहन में आ सकते हैं वो हम बता सकें, तो उससे क्या होगा? बताते हम किसको हैं? दूसरे इंसानों को। दूसरे इंसानों को क्या बताते हैं? जो भी मुश्किल तरीन, बारीक तरीन, हसास तरीन आइडिया हमारे जहन में आ गया है, अगर हम बिल्कुल उसी हसासियत, बारीकी के साथ हम दूसरे इंसान को बता सकें तो क्या होगा? दो इंसान बिल्कुल एक पेज पे आ जाएंगे, दोनों इंसानों को एक कॉम्प्लेक्स आइडिया बिल्कुल एक तरह समझ आ जाएगा। इसका मतलब है कि इंसान इंसान को ज़्यादा अच्छी तरह समझ सकेगा।
इसका मतलब ये है कि इंसानियत जो है वो एक दूसरे को अच्छी तरह समझ सकेगी और कॉम्प्लेक्स आइडिया सिर्फ एक इंसान की समझ में नहीं आएगा, हज़ारों इंसानों की समझ में आ जाएगा। जैसे इस वक्त मैं कोर्स पढ़ा रही हूँ आपको कि एक कॉम्प्लेक्स आइडिया है जो कि मेरी समझ में मिसाल के तौर पे आया हुआ है, एक हज़ार और लोगों की समझ में आया है, मैं चाह रही हूँ कि एक करोड़ लोगों की समझ में आ जाए। तो चूँकि आवाज़ मेरे पास है और मेरे पास आवाज़ का उतार चढ़ाव मौजूद है और मेरे पास रिकॉर्डिंग की डिवाइसेस मौजूद हैं और मेरे पास बहुत सारी ज़ुबानें मौजूद हैं, इसलिए मेरे लिए एक इंसान से दूसरे इंसान तक कॉम्प्लेक्स आइडिया पहुंचाने की पूरी सहूलत है। और जब हम बहुत इंसानों को एक ही फीलिंग दिलवा दें तो समझें कि आप फीलिंग शेयर भी कर रहे हैं साउंड के मीडियम के ज़रिए, और आप कर क्या रहे हैं, सबसे बड़ी बात कि इंसानियत को करीब तरीन ला रहे हैं। ये सबसे बड़ी सर्विस है इंसानियत की कि अगर एक इंसान की ज़हनी तौर पे परवरिश होती है क्योंकि वो कॉम्प्लेक्स चीज़ समझ सकता है, तो उसका मतलब है कि फिर आप में अल्लाह ने ये ताकत दे दी है कि आप हज़ारों करोड़ों लोगों की भी उसी लेवल की परवरिश कर सकते हैं। This is the real beauty of sound. Even after so many discoveries in sound and music today, there is still vast variety of possibilities that are still to be explored. इतनी तहकीक है आवाज़ के ऊपर, जैसे मैंने कहा विकीपीडिया पे जाएं और आप देखें कि म्यूज़िक जॉनरास कितने हज़ारों नज़र आएंगे। आप अब लैंग्वेजेस देखें, हज़ारों लैंग्वेजेस हैं। इतनी ज़्यादा एक्सप्लोरेशन के बावजूद अभी भी आप नहीं कह सकते कि साउंड पूरी तरह एक्सप्लोर हो गई है। अभी भी बहुत सारी पॉसिबिलिटीज़ हैं जो हमने अभी तक डिस्कवर नहीं की। Thank you.